Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, UFO movies की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट्स आउट हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। लेफ्ट में स्टैंडअलोन और राइट में कंसोलिडेटेड। नंबर लैक्स में पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम की बात करें तो 118 करोड़ का पिछले क्वार्टर में 87 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 110.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ 99.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 69.4 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 100.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंस भी इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस बहुत कम हुआ जबकि इनकम इंक्रीज है, इसके कारण प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 18.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 17.3 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 10 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का इस बार पेश हुआ। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है 4.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3.2 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 33 लैक्स का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का 1.19 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया है, क्योंकि इनकम प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज हुआ है। अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो इनकम है 92 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 76 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 75.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 76.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 59.3 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 70.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा इसका प्रॉफिट थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ा है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट में इंप्रूव हुआ है। एक्सपेंसेस इंक्रीज हुआ तो प्रॉफिट भी इंप्रूव हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 15.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 16.7 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का 2.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3.8 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 4.5 करोड़ का लॉस है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के ईपीएस का तो 0.62 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट ओवरऑल बहुत स्ट्रॉन्ग पेश किया, बहुत अच्छी रिजल्ट पेश किया। बस स्टैंडअलोन में ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट थोड़ा सा गिरावट है क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा किया गया था। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.